Hello everyone, welcome to my Disha academy. मैं रश्मि सिन्हा आज वीडियो लाई हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs का। यहाँ पे चल रहा है daily current affairs सीरीज, तो ज्वाइन कर ले my Disha academy, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। आप बगल के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। My Disha academy पे Current Affairs सीरीज चल रहा है, तो चलिए देखते हैं आज का most important current affair. Who become the first female wrestler to win two medal in the World Wrestling Championship? देखिए यहाँ पे हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में बताई जाएगी ताकि सभी स्टूडेंट को काफ़ी हेल्पफुल रहे। पहली फीमेल रेसलर जिन्होंने दो मेडल जीता है वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में, वो कौन है? तो वो है द फर्स्ट फीमेल रेसलर जिन्होंने वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में जीता है, वो है विनेश फोगट। देखिए विनेश फोगट के बारे में थोड़ा जानते हैं। ये ब्रॉन्ज मेडल जीती हैं, तो कौन सा मेडल जीती हैं? ब्रॉन्ज। दो मेडल जीता गया है पहली बार किसी फीमेल रेसलर के द्वारा वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप, जो कि हो रहा है कहाँ? साइबेरिया, बेलग्रेड में। बेलग्रेड साइबेरिया में ये ऑर्गेनाइज हो रहा है, जिसमें 53 केजी कैटेगरी में विनेश फोगट ने जीता है ये मेडल। तो याद रखें पहली वीमेन है तो ऑफकोर्स क्वेश्चन आने के पूरे चांस है। इन्होंने दो मेडल जीता है वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में। इन्होंने किसे हराकर जीता है? तो विनेश फोगट ने हराया है यूरोपियन चैंपियन ईमा मैलग्रेन को, जो कि स्वीडन की खिलाड़ी हैं। उनको हराकर ये बन गई है पहली इंडियन विमेन रेसलर जिन्होंने दो मेडल जीता है। तो ध्यान रखें। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Top French civilian honour award अभी हाल में एक इंडियन को दिया गया है, आपको बताना है वो कौन है। तो देखिए सिविलियन ऑनर अवार्ड जो कि फ्रेंच अवार्ड है, टॉप फ्रेंच सिविलियन अवार्ड है, ये दिया गया है इंडिया की स्वाति पीरामल को। स्वाति पीरामल जो कि वाइस चेयरपर्सन है पीरामल ग्रुप की, और इन्हें मिला है ये honour knight of the legion of honour. ठीक है, ये अवार्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट अवार्ड है क्योंकि ये फ्रेंच का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जो कि दिया गया है स्वाति पीरामल को। तो ये याद रखें क्यों दिया गया है, क्योंकि ये बिजनेस और इंडस्ट्री में इन्होंने आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है। वीडियो में कहीं भी डाउट हो तो ज़रूर पूछें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और जल्द से जल्द my Disha academy ज्वाइन कर लें, सब्सक्राइब कर लें यूट्यूब चैनल को। साथ में my Disha academy एक ऐसा वेबसाइट है, प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बहुत सारे one liner quizzes, daily quizzes, Hindi quizzes share किए जाते हैं और उनका आंसर तुरंत दिया जाता है। तो आप ज़रूर ज्वाइन कर लें। Which city has As the first culture and tourism capital for 2022-23 in SCO meet. देखिए कौन सी सिटी जो है अभी हाल में एससीओ मीट में कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल की तरह उभर के आई है। इनका नाम दिया गया है, सिटी का नाम दिया गया है और इसे डेवलप किया जाएगा as a cultural and tourism capital. तो वो है, बताएं, वाराणसी। जी हाँ, वाराणसी सिटी को नॉमिनेट किया गया है as a first cultural and tourism capital during 22-23 meet of SCO held in Samarkand. तो हम सभी जानते हैं समरकंद उज्बेकिस्तान में एससीओ समिट हुआ, जहां पे वाराणसी को सिटी को first culture and tourism capital घोषित किया गया है और ये अनाउंसमेंट करते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कौन सा मीट था? ट्वेंटी सेकेंड मीट था। कहाँ हो रहा था? समरकंद उज्बेकिस्तान में हो रहा था। कौन सी सिटी को कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल बताया गया है? वो है वाराणसी। तो यहाँ पे करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक करंट अफेयर भी कवर किया जाता है। तो थोड़ा जानते हैं वाराणसी शहर के बारे में। देखिए वाराणसी जो है वो उत्तर प्रदेश में है, गंगा के किनारे है और हिंदू माइथोलॉजी में काफ़ी इंपॉर्टेंट सिटी माना जाता है। प्राचीन काल में इसे काशी कहा जाता था और बनारस नाम से भी ये फेमस है। बनारसी साड़ी जो कि वहाँ का बहुत ही ट्रेडिशनल कल्चर है, काफ़ी फेमस है साड़ी। उसके अलावा बहुत से आश्रम, प्रीस्ट प्लेसेस फेमस है वाराणसी की। आगे बढ़ते हैं, देखिए कौन सा पहला यूटी यानी यूनियन टेरिटरी है जिसे स्वच्छ जल प्रदेश घोषित किया गया है। तो बताएं कौन सा है वो यूटी जिसे स्वच्छ जल प्रदेश बताया गया है। देखिए यहाँ पे जो करंट अफेयर्स लाए जाते हैं वो the Hindu, PIB, Indian Express को पढ़ के लाया जाता है, जो कि आपके सभी एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। चाहे आप ssc दे रहे हो, रेलवे दे रहे हो, ग्रुप डी दे रहे हो, यूपीपीसीएस दे रहे हो, स्टेट पीसीएस दे रहे हो, upsc दे रहे हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सब क्या है, न्यूज़ है। तो न्यूज़ तो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो स्वच्छ जल प्रदेश जो है वो बन गया है कौन सा यूटी? तो वो यूटी है, बताएं, Lakshadweep, Andaman Nicobar, Ladakh, Jammu and Kashmir. The answer is Andaman and Nicobar. देखिए अंडमान निकोबार आइलैंड को बना दिया गया है पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश। ये घोषित करती है यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा। अंडमान और निकोबार बन गया है इंडिया का पहला स्वच्छ जल प्रदेश। स्वच्छ जल प्रदेश का मतलब क्या है? देखिए स्वच्छ जल प्रदेश का मतलब है वहाँ के जो विलेजेस है, सभी विलेज जो है उनको हर घर जल सर्टिफिकेशन मिल चुका है। इसका मतलब कि वो ओडीएफ ही नहीं, ओडीएफ प्लस हो चुके हैं। ओडीएफ यानी ओपन डेफिकेशन फ्री, यानी कि टॉयलेट और शौचालय का इस्तेमाल करना। और ऐसे में ओडीएफ प्लस होने का मतलब होता है कि केवल ओडीएफ नहीं होना, उसके अलावा जो वेस्ट वाटर होता है, यूरिन वाटर होता है, उन सब का रिसाइकल करना, उसको कहते हैं ओडीएफ प्लस। तो ये सारे जो विलेज है अंडमान और निकोबार के, वो ओडीएफ प्लस भी हो चुके हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वच्छ जल प्रदेश Andaman and Nicobar. National logistic policy 2022 अभी हाल में लॉन्च किया गया, आपको बताना है किसके द्वारा। तो देखिए, इंडिया का National Logistics Policy आ गया है नरेंद्र modi द्वारा। जी हाँ, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi जी ने आज National Logistics Policy 2022 इनोग्रेट किया, लॉन्च किया। Prime Minister Narendra Modi has launch National Logistic Policy on September 17। ये प्रोजेक्ट क्या है? देखिए, लॉजिस्टिक में इंडिया का बहुत ज़्यादा पैसा वेस्ट होता है क्योंकि हमारे यहाँ प्रॉपर लॉजिस्टिक फैसिलिटी नहीं है और गुड्स जो ट्रांसपोर्ट होते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस, ऐसे में बहुत ज़्यादा पैसे खर्च हो जाते हैं। यहाँ पे देखिए, लॉजिस्टिक कॉस्ट देखते हैं जीडीपी का, लॉजिस्टिक कॉस्ट ऑफ जीडीपी कितना परसेंट है, तो जर्मनी का 8% केवल जीडीपी का लॉजिस्टिक कॉस्ट में जाता है। और वही अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया का 14% जो है कॉस्ट वो जीडीपी पे खर्च होता है, यानी कि जीडीपी का जो 14% है, हमारा जो पूरा इनकम है, उसका 14% केवल लॉजिस्टिक में चला जाता है। तो ऐसे में लॉजिस्टिक पॉलिसी आना बहुत अच्छा है। Logistic cost in India is high as compared to other developed economy, and in this concern the Indian government has launched National Logistic Policy. अब सवाल आता है लॉजिस्टिक कॉस्ट में क्या-क्या आते हैं, तो चलिए देखते हैं। देखिए, transportation, warehousing, inventory, order processing, administrative, ये सारे कॉस्ट आते हैं। जैसे कि अगर सामान बनता है उसके बाद उसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आ जाता है, उसे वेयर हाउस में रखते हैं तो वेयर हाउसिंग कॉस्ट आता है। इससे क्या होता है कि जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अब क्या कर रही है सरकार, ऐसे स्कीम ला रही है ताकि सामान जो है वो आसानी से समुद्र के द्वारा या फिर जो भी मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है उससे ग्लोबल मार्केट में पहुंच पाए। प्रोजेक्ट चीता किससे रिलेटेड है बताएं, काफ़ी न्यूज़ में है प्रोजेक्ट चीता। तो देखिए ये रिलेटेड है protecting cheetah, empowering army, empowering air force, development of drone. तो ये है एम्पावरिंग एयरफोर्स। जी हाँ, एयरफोर्स को एम्पावर करने के लिए लाया जा रहा है प्रोजेक्ट चीता। देखिए Israel Heron drone, Heron drone तो आपको पता है इसराइल का है, और यही इसराइल हिरोन ड्रोन को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है इंडियन एयरफोर्स प्रोजेक्ट में। इस प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट चीता, जो कि मेक इन इंडिया प्रोग्राम का एक पार्ट है।
Israel made Heron unmanned air vehicle. Unmanned air vehicle यानी ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा इंडियन एयरफोर्स के द्वारा और इस पूरे प्रोजेक्ट का जो एम है वो है लॉन्ग रेंज मिसाइल और स्ट्रॉन्गर कम्युनिकेशन कैपेबिलिटी बढ़ाना भारत का। तो प्रोजेक्ट चीता क्या है ये आप इससे समझ चुके होंगे। इसका पीडीएफ आपको my Disha academy पे मिलेगा और वहाँ पे बहुत सारे न्यूज़ कवर किए जाते हैं, करंट अफेयर्स कवर किए जाते हैं, वीडियो कवर किए जाते हैं, तो ज़रूर आप ज्वाइन कर लें my Disha academy. Which state has named its secretariat complex on the name of B R Ambedkar? देखिए बी आर अंबेडकर अभी काफ़ी न्यूज़ में है और इनका, इन्हीं के नाम पे सेक्रेटेरिएट का नाम रखा जा रहा है। ये घोषणा करती है तेलंगाना गवर्नमेंट। तेलंगाना गवर्नमेंट ने ये घोषणा की है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर के नाम पे वो पूरा सेक्रेटेरिएट जो है उसका नाम रखा जाएगा। इन्होंने तो प्रपोज भी किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि जो पार्लियामेंट नया बन रहा है न्यू दिल्ली में, उसका भी नाम chief architect of the constitution यानी डॉक्टर बी आर अंबेडकर पे रखा जाए। आगे बढ़ते हैं। अगर आपको याद होगा तो मैंने पंच तीर्थ के बारे में भी वीडियो शेयर किया है, जो कि कल की वीडियो है, आप ज़रूर देखें। प्रॉपर प्लेलिस्ट बना हुआ है करंट अफेयर्स का, वहाँ पे जाके आपको सारी वीडियो मिल जाएगी सितंबर मंथ की। ठीक है, तो पंच तीर्थ क्या है चलिए बता देती हूँ मैं। पंच तीर्थ है जो है वो पांच टूरिस्ट साइट है जिसको डेवलप किया जा रहा है। ये जो साइट है वो बी आर अंबेडकर से रिलेटेड है। पहला है माऊ, दूसरा है लंदन, तीसरा है नागपुर, चौथा है दिल्ली और पांचवा है मुंबई। माऊ में उन्होंने अपना लाइफ का काफ़ी पार्ट जिया है बी आर अंबेडकर ने। लंदन में उन्होंने पढ़ाई की है, नागपुर में उन्होंने पढ़ाई की है, दिल्ली में इनकी डेथ हुई थी और मुंबई में इनको दफनाया गया था। तो पांच तीर्थ यही है और इसी से रिलेटेड है ये पांच तीर्थ new tourist circuit. Nanmadol is in news is related to, काफ़ी न्यूज़ में है नान मोदोल, ये क्या है बताएं। तो ये है drone, typhoon, sea waves, cancer therapy. तो ये है टाइफून, ठीक है, टाइफून है नामदोल। नामदोल टाइफून आने वाला है जापान में, वहाँ पे हाई अलर्ट है और काफ़ी भारी नुकसान होने की संभावना है। टाइफून के नेम थोड़े ध्यान रखते हैं क्योंकि एग्जाम में आता है डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस में कौन क्या नाम है। जैसे कि हरिकन, हरिकन कहाँ बोला जाता है? North Atlantic and North Pacific में, ठीक है। अगर हम लोग साउथ अमेरिका की बात करें तो साउथ पैसिफिक में बोला जाता है साइक्लोन, याद रखें। उसके अलावा इंडियन ओशन में बोला जाता है साइक्लोन।
ठीक है, और साउथ पैसिफिक में, साउथ पैसिफिक में साइक्लोन। अगर हम लोग बात करें टाइफून की तो वो होता है नॉर्थ पैसिफिक ओशियन में। तो याद रखें हरिकेन नॉर्थ अटलांटिक में, नॉर्थ पैसिफिक में टाइफून, उसके अलावा साइक्लोन बोला जाता है इंडियन ओशियन में, ठीक है। तो इस तरह से इसके नाम आप याद रखें। क्विज देखते हैं, इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में दें। Who release the book Ambedkar and Modi? Prime Minister Narendra Modi, Ramnath Kovind, Draupadi Murmu, Mansukh Mandaviya. तो इसका आंसर आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में दें और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं कल। Thank you.